नमस्कार traders, welcome to smart trading academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी के अलर्ट लेवल्स और जहां पे आपको प्राइस एक्शन देख के पैसा बनाना है। कल के दिन ये जो इस महीने की जो एक्सपायरी थी वो एंड हो गई। हालांकि अगर आप देखो बाजार बहुत ही ज़्यादा साइडवेज रहा और बाद में पॉजिटिव में बंद हो गया, बट फिर भी कल के लिए आपको धोखे में नहीं फंसना, बाजार के तेजी में बहुत ज़्यादा नहीं बैठना। अलर्ट लेवल यहाँ पे बताने की कोशिश करूंगा, ऑप्शन के बेसिस पे भी और टेक्निकल के बेसिस पे भी कुछ लेवल्स यहाँ पे फाइंड आउट मैंने किए हैं। आप भी अपनी वर्किंग करें तब आप ट्रेड करें तो ज़्यादा सही रहेगा। वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पज से, कोई भी मेरी बाय और सेल की रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं है। अगर आप अभी तक हमारे चैनल पे न्यू है तो फॉलो कर सकते हैं and press the bell icon ताकि सभी अपडेट्स आपको तुरंत मिल सके। बात करेंगे सबसे पहले बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी सभी का फेवरेट इंडेक्स है। बैंक निफ्टी में 15 मिनट का चार्ट यहाँ पे मैंने लगा रखा है। 15 मिनट चार्ट पे अगर आप ध्यान से देखें बाजार ने क्लोजिंग कैसे दी है, बाजार थोड़ा सा रिवर्स लेने की यहाँ से बाजार ने कोशिश कर भी रहा है। ठीक है, तो एक बार को ये हाई काटता है ना, जो आज का ये जो क्लोजिंग प्राइस है छियालीस तीन सौ, कहीं ना कहीं अभी फिलहाल के लिए अगर आप देखो ये वाला जो हाई लगा के आया है बाजार, तो छियालीस तीन सौ बीस के ऊपर अगर बुलिश प्राइस एक्शन बना के बाजार टिक जाता है तो एक मोमेंटम पकड़ सकता है, कॉल साइड एंट्री प्लान की जा सकती है। स्टॉप लॉस के साथ करें, कोई भी मेरी बाय सेल की रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं है। इसके ऊपर अगर बुलिश प्राइस एक्शन बना के टिकता है तभी आपको ट्रेड प्लान करना है। 46,450 एक अलर्ट लेवल जहां से बाजार घूम सकता है कल के दिन। ठीक है, अगर बाजार इन्हीं लेवल्स के आसपास गैप अप ओपनिंग हो रहा है छियालीस चार सौ पचास रुपए के आसपास ग्रीन कैंडल बना के और दोबारा नीचे उतर रहा है बियरिश प्राइस एक्शन बना के, तो आप पुट साइड एंट्री प्लान करेंगे। तो आपको देखना है, हो सकता है गैप अप ओपनिंग बहुत ज्यादा बाजार में हो जाए। देखो गैप अप gapdown का तो मॉर्निंग में ही पता चलता है, साढ़े आठ नौ बजे बाजार गैप अप हो रहा है gapdown हो रहा है, अभी से कहना ठीक नहीं। तो यहाँ पे क्या है, छियालीस तीन सौ बीस अहम लेवल, ऊपरी तरफ छियालीस चार सौ पचास। बाजार को अगर ऊपर जाना है तो छियालीस चार सौ पचास के ऊपर बाजार को टिकना चाहिए। ठीक है, एक घंटे के चार्ट पे टिकना चाहिए या फिर यहाँ पे पंद्रह मिनट चार्ट पे बुलिश प्राइस एक्शन बनाए चार सौ पचास के ऊपर, तो बाजार में एक तेजी बाजार में आ सकती है। ऊपर की तरफ बाजार छियालीस सात सौ और छियालीस छियालीस सात सौ सैंतालीस हजार रुपए की तरफ दोबारा जाता हुआ दिखाई दे सकता है। बट ये तभी होगा बाजार छियालीस चार सौ पचास को होल्ड करे। ठीक है, अदरवाइज बाजार हो सकता है यहाँ से यू टर्न लेता हुआ दोबारा नीचे आता हुआ आपको दिखाई दे कल के दिन। कल हफ्ते का वैसे भी आखिरी दिन है तो संभल के ट्रेड करें। टाइम वैल्यू टूट जाती है, कोई भी अपनी पोजीशन नेक्स्ट डे के लिए कैरी ना करें नेकेड ऑप्शन। अब यहाँ पे देखो बाजार ने किस तरीके से ऊपर गया, ऊपर गया, नीचे आया, कहीं ना कहीं ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, यहीं पे क्लोज हो गया। अब यहाँ पे देखो मैंने एक लेवल और मार्क करा है छियालीस एक सौ पचास, छियालीस एक सौ पचास एक बीच का लेवल है कहीं ना कहीं, उसके नीचे फिर छियालीस हजार तैंतीस का लेवल है, देन पैंतालीस आठ सौ पचास, जहाँ पे पुट राइटिंग मुझे देखने को मिली। मुझे लगा यहाँ पे एफ आई आईज ने पोजीशन बना रखी है, उन्हें लगता है पैंतालीस आठ सौ पचास के नीचे नहीं जाना चाहिए, तो ये एक अलर्ट लेवल मैंने यहाँ पे रखा है। जो अलर्ट लेवल होते हैं इस जगह के आसपास आपको प्राइस एक्शन जरूर देखना है, ये बहुत वर्किंग के बाद निकाले गए लेवल्स हैं, ठीक है। हालांकि ये लाइंस भी इंपॉर्टेंट है, जो तीन लाइन मैंने आपको बताई है बीच की। अब छियालीस एक सौ पचास के नीचे बाजार दोबारा घूमता है, यू टर्न लेता है, तो एक बार को बियरिशनेस हावी बाजार में हो सकती है। नीचे की तरफ छियालीस हजार देन पैंतालीस आठ सौ पचास सपोर्ट बाजार का है, ठीक है। आप देखो बाजार ऊपर गया, या पॉज लेके फिर ऊपर उठा है, तो एक डिमांड जोन भी है बाजार का वैसे भी पैंतालीस आठ सौ पचास। बड़ा खतरा कहाँ है? बाजार पैंतालीस आठ सौ पचास के भी नीचे तोड़ के नीचे उतरता है तो बाजार में बड़ा खतरा आ सकता है। बाजार फिर नए लो भी तोड़ता हुआ दिखाई दे सकता है। ये, ये जो आज का लो है, ठीक है, ये वाला लो भी बाजार तो, तोड़ता हुआ दिखाई दे सकता है, नए लो बना सकता है आराम से। तो कहाँ तक जाके रुकेगा? फिर पैंतालीस चार सौ एक सपोर्ट दिखाई दे रहा है बाजार में, पैंतालीस चार सौ, पैंतालीस हजार रुपए के सपोर्ट फिर बाजार में दिखाई देते हैं फिलहाल के लिए, ठीक है। तो पैंतालीस आठ सौ पचास के नीचे नहीं टिकना चाहिए, टिकता है तो वीकनेस फिर हावी होती हुई दिखाई देगी। अभी फिलहाल के लिए बाजार में मोटा मोटी वीकनेस, चाहे आप यहाँ से overall normal technical analysis apply करके ट्रेड करें तो भी बाजार इस रेंज में आके यहाँ से घूम सकता है। ये भी एक ट्रेंड लाइन के बेसिस पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो बाजार बियरिश चैनल में ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, तो ऊपर से ऊपरी लेवल से घूम सकता है रेसिस्टेंस से, ठीक है। तो क्लियर कट यहाँ पे आप 75 मिनट या 1 आवर के चार्ट पे लगा के देख सकते हैं। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो एक बार चैनल को फॉलो कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। कुछ क्वेश्चन डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और जो लोग ऑप्शन मास्टरी करना चाहते हैं, हमसे सीख के बैक टेस्टेड सेटअप लेना चाहते हैं, आप हमसे भी बैक टेस्टेड सेटअप ले सकते हैं, या फिर अपने बैक टेस्ट बनाए हुए सेटअप पे ही ट्रेड करें, ऐसे ही अंधाधुंध तीर ना मारे बाजार में, क्योंकि ऑप्शन में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। अब यहाँ पे भी देखो बाजार में एक फॉल आया, रिवर्सल देखने का मौका हमें यहाँ से मिल रहा है, ठीक है, कहीं ना कहीं रिवर्सल ले रहा है, ठीक है। अब क्या है, लोअर लोज बना दी, यहाँ पे हायर लोज बना दी, ये इंपॉर्टेंट है बात समझने की। यहाँ पे क्या कर रहा था, लोअर लोज बना रहा था, अब यहाँ पे हायर लोज बना रहा है। अब यहाँ क्या करा, हाई बनाया, नया हाई बना दिया, तो ये एक रिवर्सल लेने की बाजार कोशिश करी है लोअर टाइम फ्रेम पे।
अब कल के लिए अलर्ट लेवल है बाईस हज़ार सौ। मुझे लगता है यहाँ पे अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप है इसके आसपास, और इस जगह बाजार में बाईस हज़ार सौ के आसपास से बाजार एक बार को करवट ले सकता है, और या फिर इस लेवल का ब्रेकआउट होगा तो बड़ी फिर तेजी दिखाएगा। तो मोटा मोटी आप मान के चलिए बाईस हज़ार सौ को आपको ध्यान में रखना है। क्लोजिंग बाजार ने यहाँ आपके आसपास दी है, तो एक बार को दोबारा बाजार ये वाला प्रीवियस डे क्लोज का ये वाला हाई काट के ऊपर निकलता है तो यहाँ तक जा सकता है बाईस हज़ार सौ तक। अगर बाजार गैप अप ओपनिंग हो रहा है, रेड कैंडल बना के नीचे आ रहा है, तो दोबारा यहाँ से अगर आपको बियरिश प्राइस एक्शन मिल जाता है तो पुट साइड एंट्री आप प्लान कर सकते हो स्टॉप लॉस के साथ। नीचे की तरफ कहाँ सपोर्ट रहेगा? नीचे की तरफ यही सपोर्ट बाजार में मिलेगा बाईस हज़ार पचास और बाईस हज़ार का। अगर बाजार बाईस हज़ार दोबारा तोड़ता है तो फिर वीकनेस दोबारा हावी होती हुई नजर आएगी बाजार में। कहाँ सपोर्ट नेक्स्ट है? इक्कीस नौ सौ का अच्छा सपोर्ट है बाजार में। अब देखो बाजार में फॉल आया, बाजार ने एक बेस बनाया, फिर दोबारा एक छोटी मोटी रैली बाजार ने दिखाई है, ठीक है। तो छोटा मोटा एक सपोर्ट दिखाई दे रहा है, कोई स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नहीं है बाजार का, बट फिर भी क्योंकि ओवरऑल वीक तो है ही बाजार, ठीक है। तो मोटा मोटी आप मान के चलो ऊपरी लेवल पे अगर आपको बियरिश प्राइस एक्शन मिल रहा है तो शॉर्ट सेल करेंगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा, पुट साइड एंट्री प्लान करेंगे तो। अगर बाजार फ्लैट ओपनिंग देके ऊपर निकल रहा है तो भी एक स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी पचास सौ पॉइंट की आपको मिल सकती है, बाईस हज़ार सौ, बाईस हज़ार पचास। बट बाजार बाईस हज़ार सौ के ऊपर सस्टेन करेगा तो फिर एक बड़ी तेजी दिखाएगा। तो बाईस हज़ार सौ एक हर्डल है कल के लिए। देखो लेवल जितने बताए जाते हैं आप ध्यान में रखें, नोट करें, तब उस जगह नेक्स्ट डे आप देखो उस जगह प्राइस सेक्शन क्या बना रहा है उन लेवल्स के आसपास, तो आप ऑब्जर्व कर पाओगे जो लेवल्स बताए जा रहे हैं कितनी वर्किंग के बाद, कितनी हार्डवर्क के बाद निकाले हुए होते हैं। अब देखो बाजार अगर गैप डाउन ओपनिंग हो रहा है तो आपको क्या करना है। गैप डाउन ओपनिंग हो रही है बाईस हज़ार के नीचे, यानी कि बाजार दोबारा नीचे इन लेवल्स को रिटेस्ट कर सकता है। इक्कीस नौ सौ पचास अगर बाईस हज़ार तोड़ के उतर रहा है तो इक्कीस नौ सौ तक आ सकता है। बड़ा खतरा इक्कीस नौ सौ के नीचे है, अगर ये लेवल भी तोड़ता है तो फिर बाजार में बड़ा खतरा मंडराता हुआ नजर आएगा, इक्कीस सात सौ की तरफ बाजार बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। तो बड़ा खतरा इक्कीस नौ सौ के नीचे है, कल के लिए अलर्ट लेवल इक्कीस नौ सौ। आपको क्या लगता है मार्केट किस डायरेक्शन में बंद होगा, गैप अप होगा या गैप डाउन, एक बार कमेंट करके जरूर बताइए। और कोई क्वेश्चन दुविधा है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video.
It's not a game, it's a rage thing.